हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास इलेवन की जो आपकी बायोलॉजी की बुक है, उस बुक से chapter number eight cell the unit of life. Previous videos में हमने यहाँ तक इस चैप्टर को कंप्लीट कर लिया था सीलिया एंड फ्लैजिला तक। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं सेंट्रोसोम सेंट्रोसोम एंड Centrioles क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। तो I hope आपको जो है पिछली वीडियो में क्लियर हो गया होगा, और आपको अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो हमने बात की थी साइटोस्केलेटन की, हमने बात की थी, और उसके अलावा हमने सीलिया फ्लैजिला की बात की थी। उसमें हमने जो है अलग अलग टाइप्स पढ़े, साइटोस्केलेटन किसके लिए काम आता है, उसके उसमें क्या क्या होता है, माइक्रोट्यूब्यूल्स पढ़े थे हमने, उसमें माइक्रोफिलामेंट्स, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, माइक्रोट्यूब्यूल्स। उसके बाद हमने पढ़ा था कि माइक्रोट्यूब्यूल्स की क्या अरेंजमेंट है इनमें, सीलिया फ्लैजिला में नाइन प्लस टू अरेंजमेंट है, सारी हमने पढ़ी। हमने माइक्रोट्यूब्यूल के बारे में पहले डिटेल में पढ़ा, फिर उसके बाद हमने इसकी अरेंजमेंट पढ़ी, तो इसकी हमने सारी अरेंजमेंट पढ़ी सीलिया फ्लैजिला की। उसमें हमने जो नाइन प्लस टू अरेंजमेंट पढ़ी कि क्या क्या इसमें पाया जाता है, डबलेट होते हैं, स्पोक होता है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी, एक्सोनीम होता है, ये सारी हमने जो टर्म्स क्या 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 होती है हमने पढ़ी। सो I hope आपको क्लियर हो गए होंगी। मैंने एक तरह से छोटी सी क्विक रिवीजन दी है। और मैं आपको बताया था बेसल बॉडीज़ जो है उसका नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट होता है। क्या होता है? नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट होता है। और जबकि जो आपका वो क्या एक्सोनीम का क्या होता है? नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है। मैंने कहा था जो आपको बेसल बॉडी उसमें नाइन प्लस जीरो क्यों होता है? क्योंकि उसमें सेंट्रियोल पाया जाता है। तो सेंट्रियोल की अरेंजमेंट क्या होती है? नाइन प्लस जीरो। बाकी हम आज डिटेल में उसके बारे में पढ़ेंगे कि क्या होते हैं ये सेंट्रोसोम और सेंट्रियोल क्या होती हैं। तो सेंट्रोसोम इस एक जो आपकी ये भी एक जो ऑर्गेनाली जो है होती है सेल में जो है पाई जाती है। इसमें क्या होता है, जो कि क्या होता है, टू सिलेंड्रिकल इसके पास क्या होते हैं, स्ट्रक्चर्स होते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, Centrioles कहते हैं। क्या कहते हैं? Centrioles कहते हैं। तो इन ये क्या होते हैं, देखिए इस तरह से नाइन्टी डिग्री के थ्रू जो है ये अरेंज रहते हैं, नाइन्टी डिग्री जो है जो है अरेंज रहते हैं ये नाइन्टी डिग्री। सेंट्रोसोम इसके वही मैं आपको बताऊंगा नाइन्टी डिग्री कैसे। Centrosome is organelle usually containing two cylindrical structures. एक सेंट्रोसोम है जिसके पास क्या हो गया, क्या होते हैं, टू जो है आपके पास होते हैं सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं, जिन्हें हम कहेंगे Centrioles. तो इस तरह से जो है होते हैं ये, ये सेंट्रोसोम आपका, ये सेंट्रोसोम आपको बता रहा हूँ, इस तरह से जो है ये पाया जाता है, इस तरह से ये, ये जो है होते हैं, इसमें सेंट्रोसोम हो गया। तो आपस में जो दो सेंट्रियोल है आपस में 90 डिग्री में अरेंजमेंट होता है। मान लीजिए वाला एक सेंट्रियोल हो गया और यहाँ पे जो है एक सेंट्रियोल हो गया, इस तरह से 90 डिग्री जो है ये अरेंज रहते हैं। इस तरह से सेंट्रियोल जो है आपस में 90 डिग्री में अरेंज रहते हैं ये। तो ये ऐसे जो हम हमें पता है इस तरह से ऐसे 90 डिग्री हो गया, तो इस तरह से जो है रहते हैं अरेंज। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा किस तरह से जो है 90 डिग्री ये होता है। तो ये मैंने आपको बताया कि आपका ये क्या होता है, सेंट्रियोल होता है इधर से ऐसे। तो ये जो है आपका जो है सेंट्रियोल पाया जाता है, ये जो है क्या होता है, सेंट्रोसोम, सॉरी सेंट्रियोल नहीं, सेंट्रोसोम होता है। तो और जो आपका सेंट्रियोल होता है वो बिना मेम्ब्रेन का होता है, मतलब विदाउट मेम्ब्रेन होता है जो आपका, जो कि सेंट्रियोल होते हैं। सो I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा तो क्या होता है। अब इससे क्या निकलते हैं, कुछ एस्टर्स निकलते हैं, कुछ हम जो है अब जो है सेल डिवीजन के दौरान इससे कुछ जो एस्टर इससे जो है क्या निकलते हैं, एस्टर निकलते हैं, ऐसे कुछ जो है स्ट्रक्चर्स ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स निकलते हैं जिन्हें हम एस्टर्स कहते हैं। तो ये सेल डिवीजन के दौरान ही निकलते हैं। आगे पढ़ेंगे सेल डिवीजन के बारे में डिटेल में, जब सेल डिवाइड करता है एक सेल से दो सेल बनते हैं।
They are surrounded by amorphous pericentriolar materials. ये किससे सराउंडेड रहते हैं? एमरफस, एमरफस मतलब क्या हो गया, कुछ लिक्विड टाइप हो गया, पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल से। मतलब मैंने ये, ये आपको बताया कि ये क्या हो गया आपका जो है, ये क्या हो गया आपका सेंट्रियो, ये आपको सेंट्रोसोम हो गया। तो इसके चारों ओर ऐसे जो है क्या, क्या पाया जाता है, लिक्विड टाइप का जो है क्या पाया जाता है, पेरीसेंट्रियो, पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल पाया जाता है। मैंने आपको बताया, ये रफ हो गया, मैंने आपको बताया इसके साइड में जो है पाया जाता है। सो I hope आपको ये क्लियर होगा। इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम क्या कहेंगे, पेरीसेंट्रियोलर। सो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा, पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल कहेंगे। तो आगे देखते हैं, आगे हमें क्या पढ़ना है। अब इसमें देखेंगे हम किस तरह से जो नाइन प्लस टू का जो है, नाइन प्लस ज़ीरो जो है अरेंजमेंट इसमें होती है। Both the centrioles in a centrosome, देखिए आप, मैंने आपको बता दिया है, both the centrioles in centrosome, जो सेंट्रियोल्स होते हैं दोनों सेंट्रोसोम में, ये पूरा क्या हो गया आपका सेंट्रोसोम हो गया, और इनमें एक ये क्या हो गए सेंट्रियोल हो गए, पूरा हो गया सेंट्रोसोम, इनमें ये क्या हो गए सेंट्रियोल हो गए। तो जो सेंट्रियोल होते हैं, both the centriole centrosome lie perpendicular to each other. मैंने आपको बताया कि इस तरह से परपेंडिकुलर जो है रहेंगे, इन, इन विच है each has an organisation like a cart wheel की तरह जो इनकी ऑर्गेनाइजेशन होगी, मतलब नाइन प्लस जीरो जिनमें अरेंजमेंट होगी। तो इसके बारे में अब देखते हैं कैसे इनकी नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट होगी। एक बार डायग्राम से इसके बारे में जो है समझते हैं किस तरह से इनमें नाइन प्लस जो है जीरो अरेंजमेंट होगी, एक बार देखते हैं कैसे होगी। तो उसके बाद हम N C E R T read करेंगे। तो मैंने आपको बताया इनके ये तो क्या हो गया आपका पेरिस, या यहाँ पे बनाते हैं पेरीसेंट्रियोलर जो आपका मटेरियल हो गया। अब इसमें क्या होगा इस तरह से, इसमें क्या होगा आपका कि सेंट्रियोल, अब देख रहे हैं हम अरेंजमेंट देख रहे हैं, सेंट्रियोल की अरेंजमेंट हम अब देख रहे हैं। तो इस तरह से क्या होगा, इसमें हमने पढ़ा था सीलिया फ्लैजेला में, इसमें डबलेट जो है माइक्रोट्यूबुल्स जो है डबलेट में पाए जाते हैं। इनकी जो है अरेंजमेंट जो कैसे पाई जाती है, डबलेट्स में पाई जाती है, ऐसे हमने देखा दो सिर्फ। इसमें क्या होता है, इसमें ट्रिपलेट पाई जाती हैं, पाए जाते हैं तो इसमें भी ऐसे ही नाइन रोज हैं, बट इसमें क्या होती है ट्रिपलेट होती है, ऐसे तीन लगी होती हैं आपस में माइक्रोट्यूब्यूल की चेन, इस तरह से क्या होती है तीन लगी होती हैं। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि इसमें क्या डिफरेंस है, उसमें क्या डिफरेंस था और इसमें क्या डिफरेंस सीलिया फ्लैजेला वाले में, इसमें इसमें कैसे बना नाइन प्लस जीरो, अब वो भी देखते हैं। तो इसमें क्या होता है, ये हो गया पेरीसेंट्रियोलर स्पेस। तो इसमें क्या होता है आपका, इस तरह से अरेंजमेंट होती है, नाइन जो है इसमें लगे होते हैं, तो इसमें नाइन जो है बना लेते हैं, तो इस तरह से जो है नाइन जो है लगे होते हैं आपके। नाइन ना भी बने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपको जो है कॉन्सेप्ट समझना है क्या होता है इसमें, क्या क्या चीज़ें क्या होती हैं। इसमें जो सेंटर पे है कोई भी जो है नहीं पाया जाएगा, इसमें कोई भी सेंटर पे आपकी जो है नहीं पाए जाएंगे इसमें अरेंजमेंट। इसमें बस एक होता है, एक स्ट्रक्चर होता है ऐसे, ये जो है प्रोटीन का बना होता है, एक स्ट्रक्चर, प्रोटीनिशियस स्ट्रक्चर होता है इनके सेंटर में, जिसे हम क्या कहेंगे हब कहेंगे। ऐसे लिख देता हूँ, जिसे हम क्या कहेंगे जो है हब लिखेंगे। तो ये पेरीसेंट्रियोलर स्पेस हो गया। इस तरह से तीन जो है ट्रिपलेट की फॉर्म में जो नाइन जो है यहाँ पे प्रेजेंट होंगे, नाइन जो है प्रेजेंट होंगे ऐसे ट्रिपलेट की फॉर्म में। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नाइन जो है यहाँ पे जो है साइज जगह जो है प्रेजेंट होंगे, नाइन ट्रिपलेट की फॉर्म में मैंने लिख दिया, स्पेस की कमी की वजह से मैंने लिख दिया यहाँ पे। तो बीच में इनके सेंटर में प्रोटीन जैसे प्रोटीन का बना हुआ एक स्ट्रक्चर पाया जाएगा, जिसे हम क्या कहेंगे हब कहेंगे, ऐसे सर्कल शेप में, जिसे हम क्या कहेंगे हब कहेंगे। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा हब क्या होता है। और ये किसका बना होता है, जो है प्रोटीन का बना होता है। इसमें भी क्या पाया जाएगा, स्पोक पाया जाएगा, रेडियल स्पोक जो मैंने आपको बताया था, जैसे ये आपस में ट्रिपलेट हो गए, या आपस में अटैच रखने के लिए जो इसके पास आपस में एक दूसरे से अटैच रहेंगे।
एक दूसरे से अटैच रखने के लिए क्या पाएगा इन, पाया जाएगा इनके पास जो है रेडियल स्पोक पाया जाएगा। तो इसमें क्या होता है, ए सी लिंकर हम कह सकते हैं, जो लिंकर होते हैं इनके बीच में, तो ये ए सी, ए सी मतलब क्या हो गया, ए सी मतलब क्या हो गया कि जो आपका ए वाला, इसको मान लेते हैं ए और इसको, इसको मान लेते हैं ए वाला, इसको मान ले बी और इसको मान ले सी, इसमें ऐसे तरह इसमें ये हो जाएगा ए बी सी, तो ये ए वाला इससे सी से अटैच होगा। इसी तरह जब अगले वाला बनाएंगे, अगले वाला बनाया हमने, अब ये सी वाला किससे अटैच होगा, मान लीजिए ये ए वाला है तो ये ए वाले से अटैच होगा। इस तरह से आपस में जो अटैच होंगे, ये कोई तीन हो गए, इसमें हमने मान लिया ये वाला ए हो गया, ये वाला बी हो गया, ये वाला सी हो गया, और इसमें यहाँ पे ये हो गए, इसमें भी हमने ए बी और सी मान लिया। तो इसका ए वाला लिंकर सी से अटैच होगा, ए वाला सी से अटैच होगा। ये जो रेडियल स्पोक इसमें अटैच है, ए, ए वाला सी से अटैच होगा, हर एक में ऐसे ही होगा, नाइन के नाइन में ऐसे ही होगा, नाइन जो होंगे इसमें ऐसे ही आपस में अटैच होंगे। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि ये जो है क्या होते हैं। तो देखते हैं अब आगे इसके बारे में एन सी ई आर टी में क्या लिखा हुआ है। एन सी ई आर टी में जो रीड करते हैं, मैंने आपको वैसे बता दिया है ये क्या होते हैं, बट एक बार एन सी ई आर टी करते हैं क्योंकि एन सी ई आर टी तो मेनली है। आगे देखते हैं, they are made up of nine, किसके बने होते हैं नाइन। अब ये मैंने आपको बताया ट्रिपलेट होते हैं इसमें, तो नाइन थ्री कितने हो गए ट्वेंटी सेवन, नाइन जो है तीन होते हैं ट्रिपलेट होते हैं, नाइन होते हैं, तो टोटल कितने नाइन टू थ्री कितने हो गए ट्वेंटी सेवन हो गए। लेकिन हमने पिछले वाले में कितने देखे थे ट्वेंटी, कैसे देखे थे उसमें डबलेट थे, नाइन प्लस नाइन इंटू में टू एटीन और प्लस में टू सेंटर में भी थे दो, तो वो ट्वेंटी हो गए। लेकिन इसमें कितने होते हैं ट्वेंटी सेवन होते हैं टोटल, कितने होते हैं ट्वेंटी सेवन होते हैं। सो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। Made up of nine evenly spaced peripheral fibrils of tubulin protein, इसमें भी क्या होता है ट्यूबुलिन प्रोटीन के जो है बने होते हैं। पेरिफेरल फिब्रिल्स मतलब क्या हो गया, माइक्रोट्यूब्यूल को यहाँ पे कह रहे हैं। तो spaced peripheral fibrils of tubulin protein, जो कि माइक्रोट्यूब्यूल जो कि फिब्रिन ट्यूबुलिन प्रोटीन के जो है बने हुए हैं। ये तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था। Each of the peripheral fibril is a triplet. Peripheral fibril I hope आपको क्लियर हुआ होगा किसको कह रहे हैं, इसको हम पेरिफेरल फिब्रिल हम कह रहे हैं, माइक्रोट्यूब्यूल को कह रहे हैं। Is a triplet क्या है, वो ट्रिपलेट के रेंज में ऐसे तीन के जो है फॉर्म में अरेंज है, ट्रिपलेट में जो है अरेंज है माइक्रोट्यूब्यूल्स आपके। The adjacent triplets are also linked, also आपस में जुड़े भी मैं, मैंने आपको बताया ए सी लिंकर हो गया, ए सी एल लिख देता हूँ, ए सी लिंकर हो गया मतलब ए वाला सी से अटैच होगा। हर एक जो है, हर एक जो नाइन के नाइन में क्या होगा, नाइन हो गया यहाँ पे, ऐसे जो है हर एक जो है किस तरह से अटैच होगा, ए सी लिंकर, ए से सी वाला, इस तरह से। तो आप बना के देख सकते हैं ए से सी कैसे, मैंने आपको भी बता दिया कैसे। The central part of the proximal region of the centriole is also proteinaceous. इसमें क्या होता है, सेंट्रल पार्ट होता है जो आपका ये सेंट्रल मैंने आपको बताया, जिसे हम क्या कहेंगे वो भी प्रोटीनिशियस होता है, हम्म, जो सेंट्रियोल में, इसे हम क्या कहेंगे called the hub and called the hub. मैंने आपको बताया ये जो है यहाँ सेंटर में क्या प्रेजेंट होगा, इसमें हब होगा, प्रोटीन का बना हुआ है, बना हुआ होता है, प्रोटीनिशियस स्ट्रक्चर होता है, जिसे हम क्या कहेंगे हब कहेंगे। Which is connected to the with the tubules of the peripheral triplets by radial spoke. और ये किससे कनेक्टेड होगा, ऐसे जो रेडियल स्पोक से जो है कनेक्टेड होगा, हर एक जो है ट्यूब्यूल्स जो आपके हर पेरिफेरल ट्रिपलेट से, मतलब हर एक माइक्रोट्यूब्यूल का जो ट्रिपलेट है उससे जो है किससे अटैच होगा, ऐसे रेडियल स्पोक से अटैच होगा इस सेंटर वाला। सो I आपको क्लियर हुआ होगा।
अगर जिसने मान ली, अगर किसी ने आपने जो है प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है, जो आप, जो मैंने आपको सीलिया फ्लैजिला बताया था, प्लीज़ वो जो है ज़रूर देख के आइएगा, उसके बिना आपको ये समझ नहीं आएगा अच्छी तरह से, उसको ज़रूर देख के आइएगा। अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, नहीं करा हुआ आपने तो ज़रूर देख के आइएगा। The centrioles form the basal body of cilia flagella. अब जो आपका सेंट्रियोल होता है वो बेसल बॉडी किसमें बनाता है, सीलिया और फ्लैजिला। मैंने इसलिए मैंने आपको जो प्रीवियस वीडियो में आया आपको क्लियर हुआ होगा कि इसमें क्या होता है, इसमें नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट होता है सेंट्रियोल में, मैंने आपको जैसे कि अभी बताया। तो इसलिए हम जो आपका बेसल बॉडी होता है, मैंने आपको बताया था ये वाला बेसल बॉडी हो गया और ये आपकी, ये आपका जो है बॉडी हो, ये आपकी एक्सोनीम हो गई, ये, ये वाली आपकी, ये वाली बेसल बॉडी और ये वाली एक्सोनीम हो गई। मैंने कहा था ये एक्सोनीम तो नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होती है इसमें तो, लेकिन जो बेसल बॉडी होती है इसमें नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट होती है। और आई आपको ये क्लियर हुआ होगा क्यों, क्योंकि इसमें जो है ये किसका बना होता है, बेसल बॉडी सेंट्रियोल का बना होता है। किसका, सेंट्रियोल, देखिए लिखा हुआ है as it is centriole form the basal body of cilia flagella, तो इस वजह से। And spindle fibres that give rise to the spindle, spindle apparatus during the cell division in animal cells. और ये जो आपका सेंट्रियोल होता है, मैंने आपको अभी सेंट्रियोल बताया, जो आपका सेंट्रियोल होता है, जो आपका सेंट्रियोल होता है ये किस, इससे क्या निकलते हैं, कुछ धागे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स निकलते हैं ऐसे, जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो है इससे ऐसे जो है निकलते हैं, एक ऊपर एक नीचे इस तरह से निकलते हैं सेंट्रियोल से। तो ये सेल डिवीजन के दौरान काम आते हैं। इससे जो सेल, यहाँ पे मान लीजिए क्रोमोसोम है आपका, यहाँ पे भी क्रोमोसोम है, तो एक जो है मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, तो इस तरह से दो क्रोमोसोम आपस में जो है अटैच होंगे। यहाँ पे, यहाँ पे क्या होंगे, दो क्रोमोसोम आपस में अटैच होंगे। तो इस तरह से मैंने आपको बताया था ये वाला। तो इस तरह से ये यहाँ पे स्पिंडल फाइबर इन पे अटैच हो जाएंगे। तो स्पिंडल फाइबर क्या करेंगे, इन जो है दूर ले जाएंगे। अब यहाँ पे इस तरफ आ जाएगा एक वाला और एक वाला आपको इस तरफ आ जाएगा, क्रोमोसोम इस पे अटैच होगा, ये एक वाला इस पे अटैच होगा। तो इस तरह से सो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो इस तरह से ये अटैच होंगे आपस में। तो ये जो है इन्हें दूर करने में हेल्प करता है। तो ये जो क्या फॉर्म होगा यहाँ पे, स्पिंडल फाइबर्स कुछ जो है फाइबर्स जैसे जो है बनेंगे। सो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। हम, मैंने अच्छी तरह से आपको एक्सप्लेन कर दिया है। तो इसमें नाइन, नाइन प्लस जो है टू अरेंजमेंट पाई जाती है, ट्रिपलेट इसमें पाए जाते हैं, टोटल ट्वेंटी सेवन हो गए। प्रीवियस वाले में कितने थे सीलिया फ्लैजिला में, उसमें कितने थे हमने पढ़े थे, उसमें पढ़े थे हमने ट्वेंटी पढ़े थे टोटल। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब हम चलते हैं आगे न्यूक्लियस पे। ये हमारा चैप्टर का जो है लास्ट टॉपिक है। इसके बाद एक माइक्रोबॉडी से छोटा सा है वो तो उस वो और है। तो हम न्यूक्लियस जो है हम I think जो सारा कंप्लीट नहीं पढ़ पाएंगे, लेकिन जितना कर पाएंगे तो अच्छी तरह से करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं न्यूक्लियस। तो सबसे पहले न्यूक्लियस हो, होता क्या है, सबसे पहले किसने डिस्कवर किया है, एनसीईआरटी में ये दिया, और सबसे पहले ये देख लेते हैं, फिर देखेंगे न्यूक्लियस है क्या। न्यूक्लियस क्या होती है, वैसे तो हमें पता ही है एक ऑर्गेनाली होती है, जो कि न्यूक्लियस क्या होता है, मेन सेंटर होता है एक सेल का, मेन सेंटर, मेन जो है ब्रेन होता है एक तरह से हम कह सकते हैं। आपने बचपन में पढ़ा होगा nucleus is known as the brain of the cell. क्यों? क्योंकि उसमें जो सारी एक्टिविटीज जो है उसकी वजह से होती है। न्यूक्लियस में भी क्या होता है, जो डीएनए होता है आपको, उनके पास जो है इन्फॉर्मेशन होती है, उसमें भी किसके पास, जीन्स के पास जो है इन्फॉर्मेशन होती है। क्या होती है, इन्फॉर्मेशन पाई जाती है, जिसकी वजह से सारी जो है चीज़ें जो है होती हैं। जेनेटिक मटीरियल होता है वहाँ पे, डीएनए जो जेनेटिक मटीरियल एक जो है जनरेशन दूसरी जनरेशन ये न्यूक्लियस जो है डीएनए की वजह से ही होती है।
सो I आपको क्लियर हुआ होगा कि न्यूक्लियस हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। Nucleus as well as a cell organelle was first, ये सेल ऑर्गेनेली किसने डिस्कवर की सबसे पहले? इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी में डाटा दिया होता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, भले ही आप एक्स्ट्रा ज़्यादा कुछ याद ना करें। और ये चैप्टर के स्टार्टिंग में बिल्कुल हमने पढ़ा भी था कि न्यूक्लियस किसको, किसने जो है न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था। सबसे पहले वाले पेज पर लिखा हुआ है, आप एक बार खोल के देखिएगा, हमने जो है किया भी था। रॉबर्ट ब्राउन ने सबसे पहले डिस्कवर किया था एज अर्ली एज इन 1831 में, एक किसमें 1831 में जो है इसमें डिस्कवर किया था, तो ये सबसे पहले पेज में लिखा भी हुआ था। Later the material of the nucleus stained by the basic dyes was given the name chromatin by Fleming. Fleming ने क्या नाम दिया? क्रोमेटिन नाम दिया, जो कि जो है बेसिक डाई से जो है हमने जो है किया, बेसिक डाई से जो हमें हमने जो है इसको किया। कैसे जो है बेसिक डाई से कैसे स्टेन किया? हमने स्टेन तो करा न्यूक्लियस को, लेकिन किससे? बेसिक डाई से। बेसिक डाई से क्यों किया? क्योंकि आपको पता है जो न्यूक्लियस क्या होता है, हम न्यूक्लिक एसिड ही कहते हैं, क्योंकि न्यूक्लिक एसिड के उसमें वो जो है एसिड होता है, तो एसिड होता है तो मतलब नेगेटिव चार्ज होगा, नेगेटिव होगा वो। और जो बेसिक डाई क्या होती है, पॉजिटिव होती है, हमें पता ही इतना आपको केमिस्ट्री आती भी होगी। एसिड पे जो है नेगेटिव और इस पर बेसिक डाई पे पॉजिटिव होगा, तो इसलिए हमने जो इसको स्टेन किया बेसिक डाई से, मतलब उस पर पॉजिटिव होगा और उस पर नेगेटिव होगा, इसलिए डीएनए पे। सो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा जो फ्लेमिंग ने जो है नाम दिया क्रोमेटिन। अब आगे देखते हैं कि क्रोमेटिन होता क्या है, इसमें कि कौन कौन सी मेम्ब्रेन जो इन्वॉल्व होती है। सबसे पहले हम देखते हैं तो क्रोमेटिन हम सबसे पहले देखते हैं। मान लीजिए आपका डीएनए है, अब ये जो डीएनए है, मैं जो, जो डीएनए है होता है, अब वो पूरे न्यूक्लियस में जो मान लीजिए दो मीटर है, ये डीएनए जो है दो मीटर है, मान लीजिए दो मीटर है आपका डीएनए, ये मान लीजिए आपका दो मीटर डीएनए है, कोई भी आप डीएनए देख लीजिए, मान लीजिए दो मीटर डीएनए है, और आपके पास न्यूक्लियस में स्पेस कितना है, 0.5 माइक्रोमीटर, 0.5 माइक्रोमीटर, देख लीजिए कितना स्मॉल साइज है। ये तो दो मीटर हो गया, लेकिन साइज आपके पास इतना सा है, तो आप रख ही नहीं सकते बिल्कुल भी। आप इस डीएनए को ऐसे जो है अच्छे ऐसे बिना ऐसे खोल के इस पूरे डीएनए को रख ही नहीं सकते, तो इस ऐसे रख नहीं सकते आप। तो इसे हमने क्या कर दिया, कंडेंस कर दिया। इस डीएनए को हमने क्या कर दिया, ऐसे जो है कंडेंस कर दिया, इस तरह से बिल्कुल जो है हमने कंडेंस कर दिया। अब ये कंडेंस्ड फॉर्म को ही हम क्या कह रहे हैं, क्रोमेटिन कह रहे हैं। इसे हम क्या कहेंगे, क्रोमेटिन कहेंगे। डीएनए बिल्कुल जो है कंडेंस हो सक हो, हो चुका है, ये ये क्या हो गया, बिल्कुल कंडेंस। अब ये ये जो है, जो है आपकी जब वो होगी, आपकी जो है सेल डिवीजन होगी, उस टाइम पे जो है वो जो है क्रोमोसोम जो है बनाएगा, फिर आगे जो है क्रोमोसोम जो है बनेंगे आगे। बट ये क्रोमोसोम की हम बात नहीं कर रहे हैं अभी, मेनली हमारा फोकस है जो है क्रोमेटिन पे। तो क्रोमेटिन जो है बिल्कुल कंडेंस डीएनए को हम क्या कहेंगे, जो है क्रोमेटिन कहेंगे। तो interphase nucleus, the interphase nucleus किसकी बात कर रहे हैं, इंटरफेस न्यूक्लियस। इंटरफेस मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में थोड़ा बहुत बताया था कि जो आपका इंटरफेस क्या होती है, इंटरफेस जो है जो आपकी जी वन हो गई, जी वन हो गई, एस और जी टू तीन फेजेस होती हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे, उन्हें उन्हें तो हम जो है उन्हें हम जो है क्या कहेंगे, जो उन्हें हम कुछ नहीं कहेंगे, मतलब जो वो जो आपका प्रिपरेशन फेज होता है। लेकिन जो आपका उसके बाद होता है प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, उसे हम क्या कहेंगे, इंटरफेज कहेंगे।
तो सॉरी ये गलती से बोल दिया। तो क्या इसमें क्या होगा कि जो आपका इंटरफेज जो वाला न्यूक्लियस हम क्या कहेंगे जी वन एस और जी टू, इसमें ये जो है फेजेस होते हैं। इन तीनों फेजेस को मिला के क्या, क्या कहते हैं, इंटरफेज कहते हैं। क्या कहते हैं, इंटरफेज कहते हैं। तो इंटरफेज में क्या होगा, आपका जो आपका क्रोमेटिन मटीरियल, जो आपका जेनेटिक, जो आपका मटीरियल है क्रोमेटिन मटीरियल, वो क्रोमेटिन की फॉर्म में ही रहेगा, या आपका न्यूक्लियस जो है नहीं बनेगा। लेकिन इंटरफेज के अलावा जो आप हम, हम आएंगे एम फेज में आएंगे, एम फेज मतलब माइटोसिस या फिर मियोसिस कर रहे होंगे, मियोसिस माइटोसिस कर रहे होंगे या माइटोसिस। तो सबसे पहले माइटोसिस की बात कर लेते हैं। तो उसमें क्या होगी, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज जो इसमें प्रेजेंट होती हैं। तो इसमें हम किसकी बात कर रहे हैं अभी, किसकी बात कर रहे हैं हम, जो है हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं एम फेज की। यहाँ पे किसकी बात करेंगे हम, जो है इंटरफेज की। जब जो है क्रोमेटिन होता है, nucleus of cell when is not dividing, वो डिवाइड नहीं कर रहा है, जब वो क्रोमेटिन की फॉर्म में ही प्रेजेंट होगा तब की हम बात कर रहे हैं। हम जब बाद की जो आपके इंटरफेज के बाद के जो क्रोमोसोम वाले की बात जो हम बाद में करेंगे कि क्रोमोसोम जो है बाद में जब बनेगा उसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो हम जो है इंटरफेज न्यूक्लियस की बात करें, जब आपका जो मेनली आप याद रखिए जो अब न्यूक्लियस है, जो सेल का न्यूक्लियस है वो जब डिवाइड नहीं कर रहे हैं, has highly extended and elaborate nucleoprotein fibers called chromatin. उसके पास क्या होते हैं, हाईली एक्सटेंडेड, बिल्कुल हाईली एक्सटेंडेड बिल्कुल, और एलेबोरेट क्या होते हैं उसके पास, न्यूक्लियोप्रोटीन फाइबर्स होते हैं। कुछ जो है न्यूक्लियोप्रोटीन फाइबर्स होते हैं जिसके पास, और हाईली एक्सटेंडेड एलेबोरेट होता है, बिल्कुल कंडेंस होता है इस तरह से, जिसे हम क्या कहेंगे, क्रोमेटिन, जिसे हम क्या कहेंगे, क्रोमेटिन कहेंगे। Nuclear matrix and one nuclear matrix and one or more spherical bodies called nucleoli. Nucleolus single. अब इसमें कुछ जो क्या पाया जाता है, ऐसा डेंस स्ट्रक्चर पाया जाता है ऐसा। ये आपका क्या हो गया, न्यूक्लियोलस इसे हम कहेंगे। क्या कहेंगे, न्यूक्लियोलस कहेंगे। न्यूक्लियर के न्यूक्लियर मैट्रिक्स मतलब न्यूक्लियस के जो साइटोप्लाज्म है उसको हम कहेंगे न्यूक्लियोप्लाज्म। तो ये जो न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का जो मैट्रिक्स है, जो फ्लूइड है न्यूक्लियस का, उसे हम कहेंगे न्यूक्लियोप्लाज्म कहेंगे। और उसे फ्लूइड हम क्या बोल रहे हैं, न्यूक्लियर मैट्रिक्स बोल रहे हैं। उसके बाद होती है वन, एक या उससे ज़्यादा जो है कुछ स्फेरिकल गोल गोल जो है बॉडीज पाई जाती हैं इस तरह से, ऐसे जो गोल गोल जो है कुछ बॉडीज पाई जाती हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं इस पिक्चर में। इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियोलस कहेंगे। और न्यूक्लियो जो है ये जो है हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियो जो है न्यूक्लियोलस कहेंगे। सिंगुलर कहेंगे न्यूक्लियोलस, वैसे न्यूक्लियाई कहेंगे। सो आई आपको ये क्लियर हुआ होगा। आगे देखते हैं अब इसमें क्या लिखा हुआ है, पेरीन्यूक्लियर स्पेस। अब देखते हैं अब क्या होता है, पेरीन्यूक्लियर स्पेस देखते हैं। तो अब आगे देखते हैं, Electron microscopy has revealed that the nuclear envelope, जो आपकी न्यूक्लियर एनवलप होती है, न्यूक्लियर एनवलप मतलब क्या होगी, जो न्यूक्लियस की जो आउटर आउटर मोस्ट मेम्ब्रेन होती है, न्यूक्लियर एनवलप हो गई। जो आपकी न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन्स होती है उन्हें क्या कहेंगे, मिला के न्यूक्लियर एनवलप कहेंगे। क्या कहेंगे, न्यूक्लियर एनवलप कहेंगे, एनवलप कहेंगे। Which consist of two parallel membrane with space between them. अब मान लीजिए मेम्ब्रेन हो गई है, जो जो आउटर मेम्ब्रेन होगी, न्यूक्लियस की दो मेम्ब्रेन होती है, एक आउटर एक इनर। तो आउटर वाली और इनर, ये वाली हो गई, इनर वाली हो गई, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो गई है। अब इन दोनों को मिला के हम क्या कह रहे हैं, न्यूक्लियो न्यूक्लियर एनवलप कह रहे हैं। दोनों को मिला के आउटर एंड इनर मेम्ब्रेन को, आउटर प्लस इनर मेम्ब्रेन को मिला के क्या कह रहे हैं, इसको मिला के कह रहे हैं न्यूक्लियर एनवलप। एन लिख देता हूँ, न्यूक्लियर एनवलप कह रहे हैं। तो इसके बाद क्या है, with the space अब इनके बीच में ऐसे स्पेस तो पाया जाएगा। अब ये मान लीजिए कोई मेम्ब्रेन है, चाहे हम छोटी सी बना ले तो उसके बीच में तभी हमें स्पेस दिख रहा है। तो ये जो मान लीजिए अभी बड़ी बना लेता हूँ आपको समझाने के लिए, ये आउटर मेम्ब्रेन हो गई, ये वाली इनर मेम्ब्रेन होगी, इनके बीच में एक स्पेस पाया जा रहा है। ये देखिए स्पेस पाया जा रहा है इनके बीच में, आप देखिए छोटा सा बिल्कुल डायग्राम में देखिए, आप देख भी सकते हैं, देखिए बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस जो है, पेन यहाँ पे नहीं चल रहा है, देखिए अब बिल्कुल थोड़ा सा बीच में स्पेस पाया जा रहा है। इसे हम क्या कहेंगे, पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहेंगे। क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे पेरी न्यूक्लियर स्पेस, जो कि कितना होता है, टेन से फिफ्टी नैनोमीटर होता है, टेन से फिफ्टी नैनोमीटर। ये उसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफ़ी, टेन से फिफ्टी नैनोमीटर होगा। आगे देखते हैं फॉर्म्स ऑफ बैरियर। अब ये क्या करता क्या है, अब इसका फंक्शन क्या, अब ये प्रेजेंट है, करता क्या है, forms a barrier between the materials present inside the nucleus and that of the cytoplasm. एक बैरियर बनाता है। बैरियर मतलब क्या हो गया कि आने जाने का चैनल जो है प्रोवाइड करता है, एक बैरियर प्रोवाइड करता है, जो कि न्यूक्लियस के मान लीजिए न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर हो गई, ये न्यूक्लियस के अंदर कोई मटेरियल हो गया यहाँ पे, और ये इसकी मेम्ब्रेन हो गई। अब इसमें ये वाली देखते हैं, ये न्यूक्लियस हो गया, और इसकी ये वाली मान लीजिए ये वाली आउटर इनर मेम्ब्रेन, ये वाली आउटर मेम्ब्रेन हो गई, इस तरह से न्यूक्लियस, ये ये देखिए इस तरह से न्यूक्लियस हो गया। तो इस तरह से आने जाने का जो है हेल्प करते हैं। यहाँ पे न्यूक्लियस कोई भी चीज़ है यहाँ पे, तो इस तरह से इस मेम्ब्रेन के थ्रू जो है यहाँ पे बीच मेम्ब्रेन होगी, मैंने बड़ा करके दिखाया है ये, तो इस तरह से मेम्ब्रेन होगी, इसके थ्रू जो है बाहर जा सकता है, कोई भी चीज़ साइटोप्लाज्म में जा सकती है। The outer membrane, जो आउटर मेम्ब्रेन होगा आप होगी आपकी, usually remains continuous with endoplasmic reticulum. ये तो हमने पढ़ी रखा है कि जो आपकी आउटर मेम्ब्रेन होगी, ये वाली आउटर मेम्ब्रेन होगी, इसके पास जो किससे क्लोज एसोसिएशन में किससे रहती है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमने पढ़ा ही था ये तो ई आर से, एंड ऑल्सो बी राइबोसोम्स, और उसके पास क्या होता है, राइबोसोम्स भी होते हैं जिन्हें हम आर ई आर कहेंगे, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसलिए वो रफ दिखते हैं, रफ दिखते हैं। At a number of places the nuclear envelope is interrupted by minute pores. अब कुछ प्लेसेस पे क्या होता है, इसमें जो न्यूक्लियर एनवलप होता है आपका, न्यूक्लियर एनवलप होता है, ये दो न्यूक्लियर मतलब आउटर और इनर मेम्ब्रेन हो गई। इसमें जो यहाँ पे कुछ क्या पाएंगे, इसमें क्या पाए जाएंगे आपके पास, कुछ जो आपकी न्यूक्लियर एनवलप हो गई, इसमें क्या पाएंगे, पाए जाएंगे आपके पास जो है कुछ पोर्स पाए जाएंगे, जिन्हें हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियर पोर्स, माइन्यूट पोर्स पाए जाएंगे, जिन्हें हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियर पोर्स कहेंगे, which formed by the fusion of its two membrane, जो कि बने हैं जब आपकी जो फ्यूजन हुई है दोनों मेम्ब्रेन की। तो इसमें मेन जो बात क्या है, किस तरह से पाए जाएंगे, मान लीजिए आउटर इनर मेम्ब्रेन होगी, यहाँ पे कुछ पोर्स यहाँ पे इस तरह से पाए जाएंगे, फिर से आगे कंटिन्यू है, यहाँ पे भी पोर्स, यहाँ पे भी पोर्स, फिर आगे कंटिन्यू है मेम्ब्रेन, ऐसे पूरी मेम्ब्रेन आपकी बनी हुई है इस तरह से। तो यहाँ पे कुछ पोर्स पाए जाएंगे जिनके थ्रू क्या होगा, मटीरियल्स का एक्सचेंज होगा, न्यूक्लियस से बाहर जा सकते हैं या फिर साइटोप्लाज्म से कोई चीज़ अंदर आ सकती है इन पोर्स के थ्रू। यहाँ पे कोई पोर्स प्रेजेंट होंगे इन पोर्स के थ्रू, इन हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियर पोर्स, छोटे छोटे पोर्स होंगे जिन्हें हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियर पोर्स कहेंगे। छिद्र, हिंदी में छेद कहते हैं, तो छेद, छेद प्रेजेंट होंगे, पोर्स प्रेजेंट होंगे, जिनके थ्रू जो आने जाने का जो है काम चल सकता है आपका, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस से बाहर, साइटोप्लाज्म से अंदर, इस तरह से ये जो है, जो है काम चलेगा। तो एक बार हमने चलिए डायग्राम को फिर देखेंगे, एक बार आगे बढ़ते हैं।
आगे देखते हैं। These nuclear pores are these nuclear pores are pass, passages through which movement of RNA and protein molecules take place in both directions between the nucleus and cytoplasm. अब ये न्यूक्लियर पोर्स मैंने आपको बताया, जो न्यूक्लियर पोर्स हो जो न्यूक्लियर पोर्स होते हैं आपके पास, इनमें जो है यहाँ पे छेद जो है होते हैं, इस तरह से छेद होते हैं। अभी एक मैंने आपको बताया ट्रांसफ़र मटेरियल्स का जो है ट्रांसफ़र, हम किस किस चीज़ों का ट्रांसफ़र हम करेंगे यहाँ पे मेनली जो आपके passage which movement of RNA जो बना है, डीएनए से आरएनए बनता है, मैंने आपको बताया जो आरएनए होता है उसका मूवमेंट एंड प्रोटीन, कुछ प्रोटीन मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट जो है इन दोनों डायरेक्शन में, न्यूक्लियस में भी बाहर से अंदर भी हो सकता है और अंदर से बाहर भी हो सकता है, दोनों डायरेक्शन में होगा, ये मैंने आपको भी बताया ही था। Normally there is only one, there normally there is there is only one nucleus per cell. ने नॉर्मली क्या होता है हमारे पास, जो एक ही जो है सेल जो है न्यूक्लियस में पाया जाता है, but variation in number of nuclei are also frequently observe. लेकिन कुछ में क्या होता है कि एक से ज़्यादा न्यूक्लियस पाए जाते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप सोच सकते हैं कोई ऑर्गेनिज्म एक से ज़्यादा न्यूक्लियस है, हमने पढ़ा, हमने पढ़ा नहीं है अभी तक, पढ़ेंगे हम आगे। तो इसके बाद क्या होगा, एंडोस्पर्म होगा। जो आपका एंडोस्पर्म होता है, मैंने आपको पढ़ाया भी हुआ है चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ाया हुआ है एंडोस्पर्म तो क्या होता है। एंडोस्पर्म होता है जो आपका, उसके वो क्या होता है, उसके बाद जो है न्यूक्लियस जो है काफ़ी सारा जो न्यू एंडोस्पर्म जो कि जो थ्री होता है, जो आपका कोकोनट का एंडोस्पर्म होता है, जो कोकोनट में जो पानी होता है, जो कोकोनट में आप जो कोकोनट हो गया उसका पानी होता है, उसमें क्या होते हैं न्यूक्लियस होते हैं, कई सारे न्यूक्लियस होते हैं। वो वो जो पानी क्या होता है वो न्यूक्लियस होते हैं कई सारे। तो इसका ये एग्जाम्पल हो गया, ये कोकोनट हो गया, उसमें जो पानी होता है वही क्या होता है, कई सारे उसमें क्या होते हैं कई सारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं, मोर देन मतलब काफ़ी सारे न्यूक्लियस उसमें पाए जाते हैं। जब पानी पीते हैं उसमें न्यूक्लियस ही होता है। Some mature cells even lack nucleus, कुछ में जो है न्यूक्लियस होता ही नहीं। एरिथ्रोसाइट्स जैसे आरबीसीज जिन्हें हम कहेंगे, एरिथ्रोसाइट्स हो गए मतलब आरबीसीज रेड ब्लड सेल्स जो आपका ब्लड हो गया, आरबीसीज हो गए ब्लड में। Many mammals and sieve tubes, sieve tubes of vascular plants हमने पढ़ा ही था चैप्टर नंबर सिक्स में, जो सीव ट्यूब्स होते हैं वैस्कुलर प्लांट्स उनमें भी जो है एब्सेंट होता है nucleus. Would you consider them living और नॉन लिविंग? हम लिविंग समझेगा समझेंगे क्योंकि ये काम कर रही हैं, जैसे आरबीसीज हो गई, हम काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन कर रही है, ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्टेशन कर रही है हमारी बॉडी में। सीव ट्यूब जो भी उसमें जो है उसमें भी काफ़ी रोल प्ले कर रही थी, कोई चीज़ों का ट्रांसपोर्टेशन में वो भी हेल्प कर रहा था सीव ट्यूब, हमने पढ़ा था चैप्टर नंबर सिक्स में। सो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। सो, आज इस वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो हम आगे कवर करेंगे। तो ये आपकी न्यूक्लियोप्लाज्म, इसके बारे में कल पढ़ेंगे। न्यूक्लियोलस होगा हमने पढ़ा, न्यूक्लियर न्यूक्लियर पोर्स हो गए, मटीरियल्स का एक्सचेंज होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो गई, और आउटर इनर को मिला के हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियर एनवलप कहेंगे। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट वीडियो हम कल से हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ये चैप्टर जो है कंप्लीट करेंगे। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।